हेलो, आज का हमारो टॉपिक है रेप्लिका प्लेट टेक्निक और आज हम जानने वाले कि रेप्लिका प्लेट टेक्निक कैसे ही करते हैं और क्यूं करते हैं सो सिंपल ही रेप्लिका प्लेट टेक्निक ही एसी टेक्निक है जिसमें हम एक प्लेट की रेप्लिका बनाते हैं इसके जैसे ही दिखने वाली same to same plate बनाते हैं तो यह हम कैसे बना सकते हैं इसलिए हम क्या करते हैं जो हमारी हम पहले एक plate पे हमारी colonies को grow कर लेते हैं फिर उसके बाद में उनी colonies को एक replica plate पे grow करते हैं वो भी in a same manner way, in a same numbered manner, in a same way जैसे कि अगर एक plate पे जैसे colony होगी जिस manner में, जिस प्रकार होगी उसी प्रकार दूसरे replica plate पे हम वो colonies grow करते हैं एसा grow करने के लिए हम कौनसी technique यूज़ करते हैं हम replica plate technique यूज़ करते हैं और जिसके वज़े से हम हमें अगर किसी colony को टेस्ट करना हो अलग-अलग प्रकार से तो हमें इस technique के वज़े से help होती है तो यह टेकनिक लैडर बर्ग इशर लैडर बर्ग एस जोशुआ ने मिलके डेवलप की थी इन 1952 में इसके बाद में हम replica plate technique क्यों यूज़ करते हैं तो हम replica plate technique isolate करने के लिए और detect करने के लिए इसी antibiotic के वज़े से उनकी growth stop नहीं होती है वो in presence of antibiotic भी वो grow करते हैं और oxytropic nutrients वो होते हैं जो जिनको specific nutrient बहुत ही ज़ादा जरूरी होता है उनकी growth के लिए अगर वो ना मिले तो वो grow नहीं होता है तो अगर for example अभी हम ले अगर कोई bacteria है जिसको growth के लिए lactose लगे गही और हमने अगर उसे lactose provide नहीं किया तो वो grow नहीं होगा और usually वो nutrients वो खुद बना सकता है पर नहीं वो उसके ability खो देता है with the time इसलिए वो खुद के वो nutrients नहीं बना सकता है और इसके लिए हमें वो हमारे जो artificial nutrient है उसमें सब उससे provide करना पड़ता है तो यहाँ पर oxotropic mutants हो गया और replica plate technique यह हम temperature sensitive mutants को isolate करने के लिए भी यूज़ कर सकते तो अगर हम यह temperature sensitive mutants isolate करने हैं तो हम जो colonies form हुए 30 degree centigrade को उनको हम transfer करेगे two plates में जिसको हम एक plate को incubate करेगे 30 degree centigrade पे और दूसरी plate को हम incubate करेगे 42 degree centigrade और जो colonies जो 30 degree centigrade पे ग्रो हुई है पर 42 degree centigrade पे ग्रो नहीं हुई है वो उन्हें हम कह सकते कि वो temperature sensitive colonies थी इसके लिए वो दूसरे plate पे ग्रो नहीं हुई सो अभी principle क्या है replica plate technique का सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि replicas were grown मतलब जब replica grow हो जाते हैं तो उनको compare किया जाता है master plate की location से जो master plate की colonies है उनको जो replica plate है उन दोनों को compare किया जाता है और जो resistant colonies grow होती है same position पे replica plate पे उनको mark किया जाता है master plate पे फिर वो जो colony वाला area है उसे cut किया जाता है और वो bacteria को liquid medium में suspend किया जाता है और फिर उसे further studies किया जा सकता है इसलिए तो अभी replica plate के लिए requirements का है अगर मुझे replica plate technique अभी करनी है तो फिर मैं क्या करूंगी मुझे क्या requirements लगेगी तो मुझे लगेगा nutrient agar plate लगेगी bacterial culture लगेगा sensitive to antibiotic necessary glass verse लगेगे और sterile nutrient agar plate with antibiotic लगेगी sterile velvet cloth लगेगा सो केसे perform करेंगे तो पहले हम bacterial culture को dilute करेंगे और cells को spread करेंगे nutrient agar plate पे जिसको master plate भी कह सकते हैं फिर उसे incubate करेंगे 37 degree centigrade पे 24 गुंटों के लिए जब उस पे colonies grow होगी master plate पे फिर उसके बाद में हम उस पे velvet block को gently press करेंगे अभी हमने velvet cloth क्यों use किया कि velvet का अपने fiber देगा होगा उसके उपर इसे उसमें एक needles जैसे होते हैं न वह बहुत सारे तो वह एक fine inoculating needle की जैसे काम करता है और हर colony में से एक एक हाथ दो सेल उस velvet के कपड़े पे चिपक जाती है फिर उसके बाद में उसको हम master plate पे से replica plate पे ट्रांसफर करते हैं यहाँ पर इस diagram में भी दिखा है कि master plate पे से हम चला गया हरे master plate पे से हम velvet block पे लेते हैं फिर velvet block पे उस पे इंप्रिंट्स आ जाते हैं फिर replica को वो fresh media पे प्रेस करते हैं फिर से फिर हम देख सकते कि यहाँ पर जो sensitive colonies थी वो grow नहीं हुई और जो mutants थे वो grow हो गए तो यही इसमें आगे लिखा है यह उदर हमने ampicillin लिया था यहाँ पर देखो यहाँ पर हमने ampicillin लिया था ampicillin containing nutrient agar plate और यहाँ पर वही same diagram है बट इसमें क्या है कि इसमें हमने penicillin लिया है और फिर उसको incubate करने के बाद में एक ही resistant colony आई है यहाँ पर दिख रही है तो वही colony इदर से हमने उठाई यह वाली और यह जो resistant colony इसको हमने सस्पेंट किया इसमें और फिर उसके बाद में फिर जो टेस्ट वेस्ट करना होगा वो करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते मास्टर प्लेट है स्टरिलाइज्ड वेल्विटिन क्लॉथ और वूड़न होल्डर का फोटो दिखाया है और किस टाइप के हम ब्लॉक्स यूज़ कर सकते रेप्लिका प्लेट टेखनिक करने के लिए उसके भी इदर फोटो दिखाया हुए पॉसएर इसके अप्लिकेशन क्या क्या है क्या है तो सेम टू इसम कालुई उससी पेटन में ग्रो करने के लिए हम रेप्लिका प्लेट टेखनिक यूज़ करते अबेसली जो Oxotopic Mutants है उनको identify करने के लिए और isolate करने के लिए replica plate technique यूज़ करते हैं और जो antibiotic resistant mutants है उनको isolate करने के लिए यूज़ किया जाता है फिर अलग-अलग colonies उनकी nutritional requirements जानने के लिए भी replica plate technique को यूज़ किया जाता है और screening करने के लिए और mutants को select करने के लिए यह technique यूज़ किचाती है Thank you